नमाशकार मित्रो, महराविंद्र पिंदरकर और जिवन जडीबुटी चानल में आप सगी का मन पुर्वक सहबत है मित्रो आज मैं आपको काली मुष्ली से होगत कराऊंगा और इसके उपवेब बताऊंगा यह जो आप सामने पोधा देख रहे हैं यह काली मुष्ली का पोधा है इसमें प्रोटीन, विटामीन और मिनिरल्स रखुर्ती ने इसके कूट-कूट के भरे किस्प के सेवन से खरीर में अत्यादिक उर्जा और शक्ति का संचार होता है तो आप देख रहे हैं काली मुष्ली जो आप सामने देख रहे हैं यह महा उश्यदी के नाम से यह पोधा जाना जाता है इससे शरीर में की हर एक बिमारी दूर करने की सामर्थ इस वनस्पति में होती है बित्रो इसका पहला उपयोग में उन लोगों के लिए बताऊंगा जिनको बावासिर की तपलीग हो तो बावासिर के तपलीग में यह काली मुसली के तुकड़े आपको लेना है यह आपको काली मुसली के तुकड़े छोटे-छोटे बनाना है यह देखे मैंने यह पर आपको दिखाने के लिए तोड़के रखा है इसमें ऐसा यह सपेद घटक आपको दिखेंगा यह असली जंगली काली मुखसली है वित्रो तो बावासीर में आपको इसके छोटे-छोटे तुकड़े बनाना है और घी में इसे तल लेना है और तलने के बाद दिन में तीन बार इसे दो-दो या चार-चार तुकड़ों के मातरा में आपको सेवन करना है यदि ऐसा आप प्रणी बावासीर या अर्ष की बावासीर समुल नश्ट हो जाती है और पुना फिर बावासीर की कपलिक नहीं होती संदिवात में कमर के दर्व में शरीर के हर जैन के दर्व में इसका बहुत प्रभावी उपाय होता है जिनको संदिवात है जैन पेन है उन्होंने इस काल काली मुसली का कुरन मनाना है। और इसके कुरन को सुबोश्याम एक चमम nettकी मादा में दूध के साथ सेवन करना है। यद dare आप यह पंरा दिन सेवन करते तो आपके संधिवात में आपके जैन के दर्थ में पूरा आराम होता है और संधिवात ये पूरी तरह ठी हो जाता है जिनको पत्री है उन लोगों ने इस काली मुशली के चुरन को मिश्री के साथ और चंदन के तीन या चार बुन इसमे डालना है यदि ऐसा आप सेवन करते हैं तो आपकी पत्री क्यावल 14-15 दिनों में बड़े से बड़े पत्री निकल जाती है और पुना पत्री की सिखायत होती नहीं तो मित्रों ये काली मुशली डायबेटिस के विमारी के लिए डायबेटिस में अक्सर आप जानते देखते हैं कि डायबेटिस के रोगी को बहुत कमजोरी और ठकावट महस्यूस होती है तो उसके लिए के काली मुशली का चूरण आपको दुद के साथ सेवन करने से आपकी ठकान आपकी आलस और काम करने की इच्छा ना होना ये सभी दूर होकर आदमी धस्ट पुष्टो हो जाता है और तंदृत हो जाता है तो आप इसे अवश्चे शेवन करें एक बार इस वनस्पति को आप ठीक से देख लें ये जंगली काली मुशली है मित्रों बहुत कम दिखने को मिलती है अत्यन्त दिव्य और महा उश्यदी के नाम से इसमें आयरवेद को स्थान है आयरवेद में इसका बहुत उच्च स्थान है तो आप इसे देखे पंशारी के दुकान पर मिल जाती है किन्तु मित्रों वो बहुत दिनों की होती है पता नहीं कितने दिनों से लाये भी होती है तो इसे आप धून करी इसका सेवन करें मित्रो यदि वीडियो पसंद आया होंगा तो वीडियो को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद